कैसे होती है?
तौल साहब मेरी ऐसी है ये मेरे बाट हैं।
जी। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे आप किसी सुनार की दुकान पर जब जाते हो तो इस प्रकार की आपको एक तौल करने के लिए कांटा होता है।
हाँ।
ये कांटा जो है आप देखिए छोटा सा है, मैं हाथ में लेके देख सकता हूँ।
हाँ कतई देखिए।
ये दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ हाथ में लेकर के। और सबसे पहले तो मैं आपको डिब्बा दिखा दे रहा हूँ और डिब्बे के अंदर रखी हुई हींग देखिए दोस्तों, ये हींग है। ये कौन सी हींग बोली जाती है?
ये हीरा नीलकंठी
हीरा नीलकंठी। इसके अलावा दूसरी हींग कौन सी है?
ये हीरा हींग है।
ये हीरा हींग है दोस्तों। ये देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों इस तरीके से। अच्छा, इसको आपने पन्नियों में ही क्यों पैक करके रखा हुआ है?
इसलिए पन्नी में आया था पन्नी में थोड़ा बहता नहीं सूखता नहीं है।
जी जी जी। और महक जो उसकी होती है वो और ये रजिस्टर तैयार होने के बाद छह महीने के बाद वसूली करते हैं।
मैं मैं पन्नी में रह रख
नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं ajaypratapsinghtomar और आप देख रहे हैं आईना भारत का। दोस्तों हर दिन के क्रम में मैं एक नया वीडियो आप लोगों के समक्ष फिर से जोड़ने जा रहा हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हर दिन एक ऐसी शख्स से मुलाकात कराता हूं जो अपने किसी न किसी चीज में माहिर होते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूं एक ऐसे पंडित जी से, महाराज जी से, जो कि डिस्ट्रिक्ट बहराइच यूपी के रहने वाले हैं और अभी वर्तमान में डिस्ट्रिक्ट शाहजहांपुर के विकासखंड जैतीपुर के गांव मगनपुर में बैठे हुए हैं। और मैं आज उनका वीडियो शूट करने आया हूं। उनका अपना बिजनेस है, वह हींग बेचते हैं। दोस्तों आप हम सभी जानते हैं कि हींग हम आप सभी लोग खाते हैं और कोई भी सब्जी बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, बगैर हींग के वो बेकार लगती है हमें। उसका महत्व ही अलग होता है। हींग कहाँ से आती है, कैसे तैयार होती है और कैसे करके हम लोगों को मिलती है और हींग के महत्व क्या है, जानेंगे उन पंडित जी से। पंडित जी स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। मेरा चैनल है आईना भारत का।
ठीक साहब।
अब मैं ये जानना चाहता हूं कि आप यूपी बहराइच के रहने वाले हैं और आप शाहजहांपुर में हींग बेच रहे हैं, तो ये हींग आप कब से बेच रहे हैं और इतने दूर तक कैसे आप हींग बेचते बेचते आ गए?
हाँ। हाँ। सन पंचानबे से बेच रहा हूँ और पूरे शाहजहानपुर तिलहर तहसील में और बीसलपुर तहसील में ये दो तहसीलों में हम माल को सेल करते हैं।
जी जी, यानी कि बीसलपुर जो तहसील में पीलीभीत में पड़ता है और तिलहर, तिलहर डिस्ट्रिक्ट शाहजहांपुर में पड़ता है।
हाँ पीलीभीत में पड़ता है तिलहर में। हाँ हाँ।
तो दोस्तों यहां से अगर मैं मानूं तो बहराइच की दूरी लगभग सवा तीन सौ किलोमीटर के आसपास पड़ती है।
हाँ हाँ।
सवा तीन सौ किलोमीटर दूर से चल करके आकर के पिछले लगभग सत्ताईस सालों से आप हींग बेचने का कार्य कर रहे हैं।
कार्य कर रहे हैं।
तो अब मुझे सबसे पहले तो ये बता दो कि हींग के लाभ क्या-क्या हैं।
हींग के लाभ बताएंगे साहब।
जी
हींग खाने से डाइजेशन सही रहता है, गैस नहीं बनती है, चेहरे पे चमक आती है और हींग हर काम में लाभदायक है।
जी जी जी, लाभदायक है, क्योंकि कोई भी हम सब्जी खाते हैं अगर हींग उसमें नहीं पड़ी है तो वो बेकार लगती है।
हाँ हाँ तो बेकार है सब्जी।
जैसे बगैर नमक के सब्जी बेकार होती है, वैसी बगैर हींग के सब्जी बेकार हो जाती है।
हम्म हाँ।
हींग पैदा कैसे होती, कहाँ से आती है, इसकी शुरुआत कहाँ से होती है?
हींग काबुल में पाई जाती है, काबुल कंधार अफगानिस्तान में, और वहाँ से ये दिल्ली आती है, बम्बई भी आती है।
अफगानिस्तान में। जी जी, अच्छा अच्छा अच्छा।
यहीं से उसके दिल्ली से हमें मिलता है, हम दिल्ली से माल लाते हैं।
उसके बाद वितरण करते हैं क्षेत्र में।
दिल्ली से माल लाते हैं। किन किन गांव में सप्लाई करते हैं?
तिलहर क्षेत्र में चावर, पलिया, खुरमानपुर, खुडरा, खरसाही, दोस्तपुर, सोंधो, ये सारे गांव, नगरा, बाबूपुर नगरा और सुतनापुर, मिदरुआ, डभौरा, इधर गढ़िया रंगीन साइड में।
जी। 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 कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो लगभग मान लो कि क्षेत्र का कोई गांव छूटा नहीं आपसे, जिसमें आपके आप सप्लायर ना हो, आपने अपनी जो है हींग ना बेची हो।
नहीं, कोई गांव नहीं छूटा हुआ। हाँ हाँ नहीं बेची हुआ। अब छेदा पट्टी, नाउट, पेरी, मारर, सुतनापुर, मिदरुआ और इधर पिटरिहाई, शंकरपुर, भिलाहा, मड़ई और दमगड़ा।
जी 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 जी। अच्छा महाराज, अभी ये तो हो गई इधर की बात। अगर मैं इधर के गांव की बात करता हूँ, उत्तर दिशा के गांव की बात करता हूँ।
हाँ उत्तर दिशा की अखौली, अखौला, चुटकुना, मड़रा, अमृता, भड़रिया, गोबल, पतिपुरा, अहिरवाड़ो, रढ़ातो, उगनापुर, बसिया, ये सारे गांव में हम माल को वितरण करते हैं।
जी जी जी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये महाराज जी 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 ये ये लगभग खुदागंज ब्लॉक में पड़ते होंगे, कटरा खुदागंज ब्लॉक के हैं।
सूता, मझला, गोरी खेरा, भूड़ खेरा, दतुनिया, रहीमपुर, ये सारे गांव में हमारा हींग का। हाँ, कटरा में भी पड़ते हैं कुछ, और कुछ जयतीपुर ब्लाक लग जाता होगा। जैसे
जी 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 जी। तो अभी हींग का क्या रेट चल रहा है?
इस समय सौ रुपये वाली है, दो सौ वाली है और
जी। किस जो तौल होती है, तौल किस हिसाब से आप तौलते हो? ग्राम में जाती है?
पाँच पाँच ग्राम, दस ग्राम, पचास ग्राम, बीस ग्राम, सौ ग्राम तक जाती है।
जी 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 जी।
सौ ग्राम से ऊपर सौ ग्राम एक हज़ार रुपये का है,
सौ ग्राम का रेट क्या है अभी? सौ ग्राम हींग।
एक हज़ार का है।
अच्छा, इसमें भी तो क्वालिटी होती होगी हींग की।
हाँ हाँ, हीरा हींग है, हीरा नीलकंठी हींग है, सियावंदी हींग है, तालाबी हींग है, चार प्रकार की पांच हींग।
जी जी। सबसे अच्छी हींग कौन सी होती है?
सबसे अच्छी हींग हीरा नीलकंठी होती है, सर्कस का दाना होता है, ज्वाल होता है।
आप बेचते हो वही?
हाँ,
काबुल कंधार से चल कर के इंडिया के विभिन्न राज्यों में ये हींग पहुंचती है। पंडित जी जैसे लोग अन्य भी हैं जो क्षेत्रों में सप्लायर हैं और सप्लाई करते हैं हींग की। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि जो हींग पंडित जी के द्वारा बेची जा रही है, चार वैरायटी बताई है, उसमें से इनके पास जो वैरायटी है नंबर वन की, एक वन क्वालिटी की वैरायटी आप बेचते हैं और उसका रेट भी बता दिया है कि एक हजार रुपए की सौ ग्राम हींग है और हींग तौल करके दी जाती है।
सौ ग्राम।
हालांकि डिब्बी में पैक भी बहुत सारी कंपनियां पैक करके बेचती हैं। जो आज की जनरेशन है वो डिब्बी पैक हींग को ही पसंद करती है, परंतु पंडित जी आपकी हींग में और जो आप जो विभिन्न कंपनियां हींग बेचती हैं पैक करके, उनमें कोई अंतर होता है?
उनमें बहुत अंतर होता है। विभिन्न कंपनियां जो चूरा डिब्बी वाली बनावटी हींग बेचते हैं और ये एकदम नंबर एक का सर्कस का ज्वाल, सर्कस का दाना, ये जैसा वहाँ से उत्पन्न होता है
जी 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 जी। तो महाराज, जो डिब्बी में पैक आती है, आपने कहा कि वो नंबर दो की बढ़िया हींग नहीं होती, क्या मिलावट उसमें लगभग की जाती?
नहीं होती है। उसमें लमसम में मक्का का आटा, बजरे का आटा, यही मिलाते हैं और इसी की हींग के दाने मिला करके सौ किलो में लमसम में पचास ग्राम, सौ ग्राम डाला जाता है।
जी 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 जी। यानी कि हींग जो दोस्तों आप लोग डिब्बी खरीद करके लाते हो और आप समझते हो कि उसमें हींग में बहुत अच्छी महक आ रही है, परंतु वो सारा कुछ सौ किलो में पचास ग्राम।
सौ किलो में पचास ग्राम डाला जाता है। पचास ग्राम दाना डाला जाता है और उसे फिर पैक किया जाता है, डिब्बी में बनाया जाता है, पन्नी में करके सिलमोहर चिपक चपदाया जाता है ऊपर से।
अच्छा अच्छा अच्छा। उसकी कीमत बढ़ जाती है, जिस
उसकी कीमत बढ़ जाती है, पचास रुपये, पैंतालीस रुपये डिब्बी बेचने लगते हैं मार्केटिंग में।
मिल जाती है। जी जी जी। सबसे पहले तो मैं आपको डिब्बा दिखा दे रहा हूँ और डिब्बे के अंदर रखी हुई हींग देखिए दोस्तों, ये हींग है। ये कौन सी हींग बोली जाती है?
ये हीरा नीलकंठी,
हीरा नीलकंठी। इसके अलावा दूसरी हींग कौन सी है?
ये हीरा हींग है।
ये हीरा हींग है दोस्तों। ये देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों इस तरीके से। अच्छा इसको आपने पन्नियों में ही क्यों पैक करके रखा हुआ है?
इसलिए पन्नी में आया था, पन्नी में थोड़ा बहता नहीं, सूखता नहीं है।
जी जी जी। और अच्छा इसके अलावा तीसरे नंबर की कौन सी है?
तीसरे नंबर की ये वाली है।
जी। अच्छा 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 ये वाली हींग है। ये कौन सी हींग बोली जाती है?
ये सियावंदी हींग कही जाती है, कुछ लोग गलबीन कहते हैं।
जी। गलबीन।
हाँ वैसे सियावंदी हींग है, गलबीन नहीं।
अब चूंकि काबुल से आती है तो वहाँ उर्दू भाषा में इसको गलबीन कहा जाता होगा।
उर्दू भाषा में
अच्छा इसके अलावा एक, एक और हींग शायद चौथे नंबर की बची हुई है अभी।
एक हाँ चौथे नंबर की ये हीरा नीलकंठी तालाबी हींग कहती है।
अच्छा इसको तालाबी कहते हैं।
हाँ
तो दोस्तों चार प्रकार की वैरायटी मैंने आपको दिखा दी है। अच्छा महाराज जी इस चारों में जो अंतर होता है इनके प्राइस का रुपए का कितना अंतर होता है मूल्य का?
हाँ मूल्य का सौ सौ रुपये का अंतर है सब में,
सौ ग्राम पर या मतलब ग्रा, एक ग्राम?
एक तोले पर।
एक तोला एक तोला दस ग्राम का होता है ना?
हाँ दस ग्राम पर होता है, सौ रुपये का अंतर्गत है।
जी जी जी। आ, आप इसको तौलते कैसे हो? कैसी तौल आपकी कैसे होती है?
तौल साहब मेरी ऐसी है, ये मेरे बाट हैं,
जी। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे आप किसी सुनार की दुकान पर जब जाते हो तो इस प्रकार की आपको एक तौल करने के लिए आ, क्या बोलते हैं इसको?
इसके कांटा कहते हैं।
कांटा होता है।
हाँ
ये कांटा जो है आप देखिए छोटा सा है मैं हाथ में लेके देख सकता हूँ।
हाँ कतई देखिए।
ये दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ हाथ में लेकर के और ये सोने की चेन लगी हुई है इसमें।
नहीं नहीं, पीतल के पानी चढ़ा हुआ है, चैन तो पीतल की है।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो देखो दोस्तों मैंने आपको दिखाया है ये तराजू है तौलने वाला और साथ ही साथ ये आपको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों ये वाट हैं ये देखिए आप छोटे छोटे वाट हैं ये दस दस ग्राम के हैं सारे पाँच ग्राम का दस ग्राम का दस ग्राम का ये तीन वाट हैं।
ये बाट है। हाँ एक पाँच ग्राम का है। ये सौ
इसके अलावा ये देखो दोस्तों ये पचास ग्राम का है और ये वाट आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों सौ ग्राम का है आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ दोस्तों। अच्छा महाराज इसमें अच्छा ये ढाई ग्राम का पच्चीस का सिक्का जो कि ढाई ग्राम का है इससे कम नहीं।
ढाई ग्राम से कम नहीं दिया जाता है। हाँ हाँ जो इससे कम
अधिकतम आप इसमें कितनी तौल कर सकते हो?
सौ ग्राम से ऊपर नहीं।
सौ ग्राम से ऊपर नहीं मतलब सौ ग्राम सौ ग्राम तोलते हो।
हाँ सौ ग्राम तक, अधिकतम सौ ग्राम।
तो दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूं जो कि बहराइच के रहने वाले महाराज जी और महाराज जी एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपसे पूछना भूल ही गया अपना शुभ नाम आपने शुरुआत में नहीं बताया।
हमारा अश्विनी कुमार नाम है।
अश्विनी कुमार।
हाँ अश्विनी कुमार।
अच्छा ये सत्ताईस सालों से जो आप बिजनेस कर रहे हो ये बिजनेस आपके फादर के द्वारा भी किया गया या आप ही आप...
हाँ ये मेरे पिताजी के द्वारा उनकी ही चर, चरण कमल के द्वारा ये काम को स्टार्ट हुआ।
जी। जी जी, आपने विरासत को संभाला हुआ है।
हाँ।
जब आप इसे बेचते हो आ, तो तुरंत पैसा मिलता है?
हाँ।
क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बिज़नेस में उधारी बहुत हो जाती है।
नहीं नहीं छः महीने बाद ही पैसा मिलता है। कुछ पैसे ऐसे हैं, कुछ एक कस्टमर हैं कि नगद ले लेते हैं, नहीं मेरा उधार ही काम चलता है।
जी। अच्छा, उधार कितने महीने का उधार कर देते हो?
हाँ छः छः महीने।
अभी जैसे मान लो आज आप मान लीजिए कि अभी गए क्षेत्र में आप बेच करके आए मई और जून में, तो क्या जो रेट आपने आज तय किया वही रेट लेंगे या इसके अलावा कोई ब्याज वगैरह लगाएंगे?
हाँ तो मई जून में वसूली करेंगे जनवरी। हाँ हाँ वही वही रेट लेंगे। नहीं नहीं ब्याज नहीं लेंगे, वही रेट लेंगे जो आज लिखेंगे, वही रेट छः महीने बाद लेंगे।
जी। आप क्षेत्र के लगभग आपने 50 गांव के नाम मुझे गिना दिए और मैं समझता हूं कम से कम 200, 250, 300 गांव में आप सप्लाई करते हो।
हाँ।
तो आप इतना बड़े नाम और लोगों के गांव के नाम, लोगों के नाम, अपने ग्राहकों के नाम उधारी करते हो, तो कैसे ध्यान रखते हो?
रजिस्टर में लिखते हैं।
दिखा सकते हैं आप वो रजिस्टर मुझे?
हाँ रजिस्टर दिखा सकता हूँ।
दोस्तों आप देख सकते हो कि बिजनेस करने के तरीके अपने होते हैं। और ये देखिए आप, ये पूरी पोथी है इनकी और इस पोथी में इनके नाम हैं। महाराज जरा खोल के दिखाइए एक दो नाम इसमें।
हम्म, इसमें एक दो नाम क्या, पूरा नाम देख लीजिए।
ये देखिए महाराज, इसमें से ये इनके विभिन्न प्रकार के आ, नाम यहाँ पर लोगों के हैं। ये देखिए, जैसे इन्होंने लिख रखा है यहाँ पर लाला राम, रघुवीर, दुलार, गुड्डू, जयपाल में इस तरीके से पूरा रजिस्टर तैयार करते हैं और ये रजिस्टर तैयार होने के बाद छह महीने के बाद वसूली करते हैं। जब आप वसूली करने जाते हो तो गांव के अक्सर लोग कहते हैं कि महाराज आज नहीं कल ले लेना, कल नहीं परसों ले लेना। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है?
होता है साहब, दौड़ना पड़ता है, जाना पड़ता।
जाना पड़ता है। तो दोस्तों ये परंपरागत तरीके से बिकने वाली हींग के बारे में मैंने आपसे चर्चा की। महाराज कुछ क्वेश्चन मेरे आपसे अभी रह गए हैं, आ, दो तीन क्वेश्चन मैं पूछ करके वीडियो समाप्त कर दूंगा। एक तो मैं ये क्वेश्चन पूछना चाहता हूं आपसे कि आप इतने बड़े एरिया को कवर कर, कर कैसे करते हो, कैसे जाते हो आप एरिया में?
मैं मेरे पास पहले साइकिल रहती थी, अब साइकिल के बाद में अब हमने बिक्की ले ली है।
जी। अच्छा, बिक्की मोपेड जिसको बोलते हैं, मोपेड बिक्की आपके पास है, टीवीएस की।
हाँ, मोपेड कहते हैं, टीवीएस की, वही बिक्की से अब कवर करता हूँ।
आप रुकते कहाँ हो?
ऐसे ही गाँव में रुक लेते हैं, जैसे झंडू सिंह भैया के यहाँ रुक लिए, हाँ, इसी तरीके से जैतीपुर में रुक लिए, हैं, विभिन्न जगहों पर हम रुक लेते हैं।
जी, मगनपुर में। जी जी। अच्छा अच्छा, मतलब विभिन्न जगहों पर जहां आप बेचते हो हींग, उन्हीं में से किसी को अपना किसी के यहाँ रुक जाते हो।
हाँ हाँ हाँ।
इतना बिजनेस करने के बाद अगर आप आकलन करते हो कि साल भर में सब कुछ खर्चा निकालने के बाद, अपनी मेहनत निकालने के बाद, एक साल के अंदर आप इससे कितनी इनकम कर लेते हो?
हम्म हम्म हम्म। सब कुछ खर्चा निकालने के बाद सत्तर पचहत्तर हजार बच जाता है किसी साल, किसी साल ऊपर भी चले जाते हैं, किसी साल कम भी रह जाते हैं।
जी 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 जी।
ये बिजनेस है।
एवरेज मैं मान लूं कि मंथली आपका आठ से दस हजार का महीने बैठ जाता है।
दस हजार का महीने बैठ जाता है।
तो महाराज जी आपने मुझे इंटरव्यू दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत अच्छी जानकारी दोस्तों आपको आज महाराज जी के द्वारा बताई गई है। मैं चाहता हूं कि इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अपना मुझे जानकारी थी, महाराज जी को जानकारी थी, सब कुछ मैंने आपको बताने की कोशिश की अपनी इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट एवं शेयर करना ना भूलें। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय।